श्री अग्रवाल संघ प्रतापनगर जयपुर हाउस के तत्वावधान में महाराजा अग्रसेन की भव्य मूर्ति की स्थापना आलोक नगर पार्क में की गई। पार्क में रहने वाला अंधकार अब उजाले के रूप में बदल चुका है। बुधवार को मूर्ति स्थापना का शुभारंभ उच्च शिक्षा मंत्री योगेंद्र उपाध्याय ने किया। संघ के सभी सदस्य मौजूद रहे। अग्रवाल संघ जब भी कोई काम करता है तो वो ऐतिहासिक होकर जनता के बीच अपनी अमिट छाप छोड़ देता है। ऐसा ही कुछ आलोक नगर के अंधकार में पार्क में श्री अग्रवाल संघ प्रताप नगर के सदस्यों ने किया, जो आजीवन सभी के जहन में याद रहेगा। इससे आने वाली पीढ़ियां सीख लेंगी। 40 साल का सपना श्री अग्रवाल संघ प्रताप नगर का पूरा हुआ है। अग्रवाल संघ ने आलोक नगर के तिकोनिया पार्क में महाराजा अग्रसेन की भव्य मूर्ति की स्थापना की है। इसका उद्घाटन उच्च शिक्षा मंत्री योगेंद्र उपाध्याय ने किया है।
देखिए, जब महापुरुषों की मूर्ति कहीं स्थापित होती है तो निश्चित रूप से उनका असर, उनकी स्वर्गिक आत्माएं वहाँ का वातावरण बदलती हैं। तो यहाँ महाराजा अग्रसेन जी की मूर्ति स्थापित हुई थी। आपने स्वयं कहा कि यहाँ पर नशेड़ियों का जमावड़ा था, वो जमावड़ा खत्म हो गया। तो इतने महापुरुष की स्थापना होना, कोई मूर्ति स्थापना होना, तो सबसे पहले मैं समाज को साधुवाद देना चाहूँगा कि उन्होंने एक बुरे स्थान को अच्छा स्थान बना दिया।
उच्च शिक्षा मंत्री ने इस नेक काम के लिए सभी श्री अग्रवाल संघ प्रतापनगर की इकाई को बधाई दी है। उच्च शिक्षा मंत्री योगेंद्र उपाध्याय का कहना है कि इससे जनता को अच्छा संदेश जाएगा, पार्क में रहने वाला अंधेरा छटेगा, यहाँ पर उजाला रहेगा।
उनके स्मरण मात्र से रोमांचित होता है व्यक्ति और कुछ कर गुजरने की समाज के लिए प्रेरणा लेता है। तो ऐसे व्यक्तियों की मूर्ति स्थापित करना हम लोगों का धर्म भी है। और इस भारत के विशाल आंगन में महापुरुषों की आत्माएं फिर फिर फेरा लगाती हैं। कौन अंजलि भर जल कर उनका अंजलि में जल भर कर उनका तर्पण करता है। ये एक तर्पण है हमारे महापुरुषों की मूर्ति स्थापना का। तो मैं इसके लिए उन सभी आयोजकों को धन्यवाद देना चाहूँगा, साधुवाद देना चाहूँगा, जो आने वाली नस्लों को प्रेरणा देने के लिए मूर्ति स्थापित करते हैं। इस पार्क से संदेश जाएगा कि जहाँ भी महापुरुष की मूर्ति स्थापित हो जाएगी, असामाजिक तत्व स्वयं वहाँ से गायब हो जाएंगे।
अग्रवाल संघ के लोगों ने उच्च शिक्षा मंत्री का स्वागत भी किया है। शिक्षा मंत्री ने महाराजा अग्रसेन की आरती कर कार्यक्रम का शुभारंभ किया। उच्च शिक्षा मंत्री के साथ भाजपा के अन्य कई बड़े नेता मौजूद रहे। सी न्यूज के लिए विनोद जूनियर की रिपोर्ट।